Hello friends, आज हम लोग देखने वाले हैं प्लाज़ो की कटिंग और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल tailoring Guruji पर। ये एक मेजरमेंट है जिस पे आपको ध्यान रखना है। लंबाई 37 है, उसके हिसाब से और हिप साइज़ के हिसाब से हम लोग कपड़े को फोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट रोल होता है वो हिप का होता है। यहाँ पर इस तरह से आप मेज़र करके देख लेना, 36 अप्रॉक्स आ रहा है, कपड़ा डबल फोल्ड है हमारे पास, है ना। तो इसको हम बिछाएंगे कैसे उसको देख लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि इसी तरह की वीडियोज़ आप लोगों को इस चैनल पर दोबारा भी देखने को मिलती रहें। तो ये हम इस प्रकार से कपड़े को टोटल चार फोल्ड में जमा लेंगे और जमाने के बाद हम इसको बिछा लेंगे प्रॉपर, है ना। बिछाने के बाद देखो, जब इस प्रकार से आप इसको प्रॉपरली बिछा लेंगे तो आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले तो एक सीधी मार्किंग करनी होगी। तो ये सीधा मार्किंग करने के बाद हम क्या करेंगे, लेंथ का निशान लेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले यहाँ पर ये लगभग दो इंच छोड़ करके आप नीचे ये मार्क कर सकते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, अब आ जाएंगे डायरेक्ट हिप साइज़। यहाँ पर ये इस तरह से देखना, हिप अगर मान लो आपका 42 है तो उसका चौथा हिस्सा कितना होगा, साढ़े दस। साढ़े दस के बाद हम यहाँ पर लगभग तीन इंच लूज छोड़ना है, ठीक है। तीन इंच में आपका लूज एंड मार्जिन आ जाएगा। अब यहाँ पर हम आसन ले रहे हैं कितना, चौदह इंच का ये आसन। इसके बाद ये वाला जो निशान है इसको सीधा हम स्केल से मिला लेंगे। देखो, इस चैनल tailoring Guruji पर वीडियोस रेगुलरली नहीं आ पा रही है क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप लोग इस चैनल को भी अपना प्यार और सपोर्ट दें, तो आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना पड़ेगा। अगर इस वीडियो को आप लोग अच्छे से पसंद करोगे तो आने वाले टाइम्स में इस चैनल पर भी आपको लगातार वीडियोस देखने को और खासकर सूट कटिंग की वीडियोस देखने को मिलेंगे। देखो, यहाँ पर हमने थाई का मेजरमेंट लिया। अब उसके बाद ये जो मेजरमेंट्स हैं इनको आपको मिला लेना है, ठीक है। ये एक हो गया आपका थाई, दूसरा हो गया हिप और उसके ऊपर हो जाता है कमर। आसन का जो शेप है उसको हल्का राउंड कर देना है। अब हम इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पर मेज़र करेंगे लेंथ को। तो नीचे वाले निशान से मेज़र करना है कितना, 37। तो ये आप 37 अप्रॉक्स यहाँ पर आपका 37 तो हो ही गया। उसके बाद यहाँ पर लगभग दो इंच का मार्जिन नीचे फोल्ड करने के लिए आपको छोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर इन निशानों को थोड़ा आगे इस प्रकार से मिलाएंगे और एक चीज़ देखेंगे कि प्लाज़ो में पैर की गोलाई कितनी है। देखो, प्लाज़ो दो तरीके से बनते हैं, एक फुल घेर प्लाज़ो होता है जिसमें नीचे पैर की गोलाई बहुत ज़्यादा होती है और एक कम वाला होता है। तो ये आप जितना चाहो अपने हिसाब से रख सकते हो। कुछ लोग तो इसको हिप के बराबर भी रख देते हैं, कुछ लोग थाई के बराबर भी रख देते हैं। हाँ, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कितना रखना चाहते हैं। और ये इस तरह से हल्का शेप दे करके ऐसे मिला देंगे, ठीक है। अब जैसे ही आपने ये कंप्लीट शेप दिया, यहाँ पर हल्का सा तिरछा शेप देके और इसको कटिंग कर देंगे।
तो यहाँ पर हल्का सा करवाएगा और सीधा आपको इसको ऐसे काट के यहाँ से निकाल लेना। देखो प्लाज़ो की कटिंग पेटीकोट की कटिंग से भी सरल होती है, ये बहुत ही ज़्यादा सरल चीज़ है। इसीलिए बिगिनर्स को अगर सिखाना है तो इन सब चीज़ों से शुरुआत करनी चाहिए। मैं कहूँगा कि सिंपल सलवार से भी ज़्यादा सरल प्लाज़ो की कटिंग होती है। तो अगर आप चूड़ीदार, पटियाला वगैरह बनाना चाह रहे हैं तो आप इन सब चीज़ों पे पहले आप अपना हाथ ट्राई करें, और अगर आप इसकी कटिंग को, इसकी सिलाई को समझ जाते हैं बिगिनिंग स्टेज में, तो उसके बाद आपको फिर ज़्यादा तकलीफ़ें नहीं होंगी सलवार वगैरह बनाने में। ठीक, मेन जो चीज़ें होती है वो इसका आसन वगैरह हम कितना लें, कैसे लें, ये सब कुछ होता है। तो ये हमने अभी कटिंग किया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, मियानी काट लेते हैं। तो मियानी जो है वो एकदम बेसिक मैंने कॉन्सेप्ट बताया कि आप हल्को इसका तिरछा काट दें और उसके बाद ढाई इंच चौड़ा और लगभग सात इंच ऊंचा मियानी का ये शेप होता है, और इस तरह से काट के आपको निकाल लेना होता है। ठीक है, तो मेज़रमेंट जैसे यहाँ देखेंगे लगभग सात इंच और इधर से पाँच आएगा क्योंकि हमने खोल दिया। ठीक है, तो ये मियानी का शेप होता है। और आई होप आप लोग को ये जो वीडियो है ये पसंद आया होगा। मियानी आपकी जाके यहाँ फिट हो जाएगी। प्लाज़ो में ज़रूरी नहीं कि आप हर बार मियानी लगाएं, कभी-कभी बिना मियानी के भी आप आसानी से इसको बना सकते हैं। और वीडियो अगर पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर जरूर से करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।